नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में जो हमारा टॉपिक चल रहा था मध्य प्रदेश में नदियाँ, उससे संबंधित पार्ट थ्री है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। साथ ही इसकी अगर आप पीडीएफ लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको हमारा एग्जाम जो हमारा एप्लीकेशन है, हमारा जो ऐप है, इसको प्ले स्टोर से आपको डाउनलोड करना होगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। और मध्य प्रदेश में नदियाँ जो हमारा टॉपिक चल रहा था उससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन आज के इस वीडियो में हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन है कि शिवपुरी किस नदी के तट पर स्थित है। चार ऑप्शन है सिंध, नर्मदा, टोंस या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वह बनता है ऑप्शन ए, शिवपुरी जो है आपका किस नदी के तट पर स्थित है, तो यह सिंध नदी के तट पर स्थित है। मध्य प्रदेश का शिवपुरी नगर सिंध नदी के तट पर स्थित है। यह नदी मध्य प्रदेश के गुना जिले के सिरोंज के निकट से आपकी निकलती है। तो सिंध नदी सिरोंज से सिरोंज से निकलती है और सिरोंज वही आपकी तहसील है। जब 1956 में मध्य प्रदेश का पुनर्गठन हुआ था तो इसको राजस्थान से लेकर जो है हमारे मध्य प्रदेश के विदिशा जिले में इसको शामिल किया गया था। तो यहाँ पर गुना जिले से नहीं, यह मध्य प्रदेश के विदिशा जिले की सिरोंज तहसील से तहसील के निकट से जो है आपकी निकलती है और इसके किनारे शिवपुरी जो नगर है आपका बसा हुआ है। साथ ही दतिया और भिंड जिले से बहते हुए उत्तर प्रदेश में यमुना नदी में जो है आपकी मिल जाती है। तो जो आपकी सिंध नदी है इसका उद्गम सिरोंज विदिशा से जो है इसका आपका उद्गम होता है। शिवपुरी जो है आपका इसी नदी के तट पर स्थित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर ऐतिहासिक नगर उज्जैन किस नदी के किनारे स्थित है? तो यह जो है मध्य प्रदेश की जो मालवा की गंगा जिस नदी को कहा जाता है शिप्रा नदी, उसके तट पर जो है आपका ऐतिहासिक नगर उज्जैन स्थित है। साथ ही यहाँ पर देखिए अगर बात करें कि यह जो उज्जैन है यहाँ पर जो है आपका 12 वर्षों में कुंभ का मेला भी जो है यहीं पर लगता है। साथ ही जो मध्य प्रदेश की कर्क रेखा जो कि मध्य प्रदेश के 14 जिलों से आपके होकर गुजरती है, तो यह जो ऐसा माना जाता है कि जो यहाँ पर स्थित आपका महादेव का जो मंदिर है उसके ऊपर से जो है आपकी कर्क रेखा गुजरती है। तो शिप्रा नदी के तट पर ही आपका उज्जैन स्थित है। बारह वर्षों में यह आपका कुंभ का मेला लगता है। कर्क रेखा भी जो है आपकी यहीं से गुजरती है। साथ ही जंतर मंतर भी आपका उज्जैन में स्थित है। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन देखने से पहले इससे जुड़ी जानकारी और उज्जैन से जुड़ी कुछ प्रमुख जानकारी यहाँ पर आपको बता देते हैं। तो ऐतिहासिक नगर उज्जैन जो है आपका शिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि शिप्रा नदी का उद्गम कहाँ से होता है तो काकड़ी बड़री जो कि आपका इंदौर में स्थित है वहीं से आपका शिप्रा नदी का उद्गम होता है। यह एक अत्यंत प्राचीन शहर है। कौन सा? उज्जैन। यह विक्रमादित्य के राज्य की राजधानी था। इसे कालिदास की नगरी के नाम से भी आपका जाना जाता है। यहाँ पर प्रति बारह वर्ष में आपका सिंहस्थ कुंभ का मेला लगता है। भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक महाकालेश्वर इसी नगरी में आपका स्थित है।
उज्जैन के अन्य प्राचीन प्रचलित नाम है जिसमें अवंतिका, उज्जैनी, कनकश्रृंगा आदि है। जबकि गंगा के किनारे पर हरिद्वार, गंगा यमुना नदी पर इलाहाबाद, नर्मदा नदी पर जबलपुर और ताप्ती नदी पर आपका सूरत आदि नगर जो है इन नदियों पर, इन नदियों के तट पर जो है आपके बसे हुए हैं। तो यहाँ से भी जो है आपका कई बार क्वेश्चन आया हुआ है। अगला क्वेश्चन, रामघाट मध्य प्रदेश की कौन सी नदी पर स्थित है? तो यह जो है आपका शिप्रा नदी पर जो है स्थित है। रामघाट मध्य प्रदेश की जो शिप्रा नदी है वहां पर स्थित है। रामघाट मध्य प्रदेश की शिप्रा नदी पर स्थित है। यह घाट प्रदेश की धार्मिक नगरी उज्जैन में शिप्रा नदी के तट पर स्थित है, जिसका बड़ा धार्मिक महत्व है। कुंभ के मेले में यहाँ पर स्नान के लिए श्रद्धालुओं की जो है आपकी बाड़ी भारी भीड़ जो है रहती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर उज्जैन स्थित महाकाल का मंदिर किस नदी के किनारे स्थित है? तो यह भी आपका जो है शिप्रा नदी के किनारे स्थित है। बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है यह मंदिर पवित्र शिप्रा नदी के किनारे स्थित है। बारह वर्ष महाकुंभ का मेला भी यहाँ पर आपका लगता है। अगला है मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? चार ऑप्शन है, कपिलधारा जलप्रपात, भालकुंड जलप्रपात, चचाई जलप्रपात या सहस्त्रधारा जलप्रपात। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है चचाई जलप्रपात, जो कि मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। और इसकी आपकी ऊंचाई कितनी है? तो तीस मीटर जो है ये आपका ऊंचा है। कहाँ पर स्थित है, किस नदी पर बना हुआ है? तो यह जो है आपका बीहड़ नदी पर बना हुआ है। किस जिले में स्थित है? तो यह जो है आपका रीवा जिले में स्थित है। तो मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो आपका चचाई जलप्रपात है। कपिलधारा जलप्रपात है नर्मदा नदी के द्वारा बनाया जाता है, जो कि आपका जो आपका यह जो नर्मदा नदी का उद्गम होता है उसका कुछ दूर बाद ही जो है आपका अनूपपुर जिले में यह स्थित है। सहस्त्रधारा जलप्रपात जो कि आपका महेश्वर में स्थित है। साथ ही भालकुंड जलप्रपात की बात करें तो यह जो है आपका बीना नदी पर बनता है। चलिए देखते हैं इससे जुड़ी जानकारी। तो चचाई जलप्रपात मध्य प्रदेश के रीवा में बीहड़ नदी पर स्थित है। यह प्रदेश का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। भालकुंड जलप्रपात सागर में कपिल धारा व सहस्त्रधारा जलप्रपात नर्मदा नदी के द्वारा जो है आपके बनाए जाते हैं। वहीं अगला यहाँ पर है पार्वती नदी का उद्गम जिला कौन सा है? चार ऑप्शन है सीहोर, इंदौर, सागर या गुना। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है सीहोर से जो है आपका पार्वती नदी का उद्गम होता है। पार्वती नदी मध्य प्रदेश की विंध्याचल पर्वत श्रेणी के उत्तरी पार्श्व में स्थित सीहोर जिले से निकलकर उत्तरी ढाल में बहती हुई करवैया हट कोटा स्थान के समीप राजस्थान में आपकी प्रवेश करती है तथा राजस्थान के बूंदी जिले से बहती हुई पलिया गांव के निकट चंबल में मिल जाती है। पार्वती सिंधु संगम पर प्राचीन काल के प्रसिद्ध नगरी पद्मावती भी जो है आपकी बसी हुई है। पार्वती नदी की सहायक नदियों में लहासी, अंधेरी, बिलास, बरनेवर, बेथिली जो है आपकी प्रमुख नदियाँ है। अगला क्वेश्चन, चचाई जलप्रपात किस जिले में है? तो अभी हाल ही में आपको बताया गया चचाई जलप्रपात जो कि मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, यह जो है मध्य प्रदेश के रीवा जिले में आपका स्थित है। और यह कितना मीटर ऊंचा है? तो सॉरी वहां पर आपको तीस मीटर, एक सौ तीस मीटर जो है ये आपका ऊंचा है। कितना है? एक सौ तीस मीटर आपका ऊंचा है। साथ ही एक सौ पंद्रह मीटर गहरा एवं एक सौ पिचहत्तर मीटर आपका चौड़ा है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, वह नदी कौन सी है जो मध्य प्रदेश की दक्षिणी सीमा को बनाती है? चार ऑप्शन है, ताप्ती नदी, चंबल नदी, बेतवा नदी या नर्मदा नदी। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है ताप्ती नदी मध्य प्रदेश की वह नदी है जिसके द्वारा मध्य प्रदेश की दक्षिणी सीमा का जो है आपका निर्धारण किया जाता है। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि मध्य प्रदेश की जो उत्तरी सीमा है उसका निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है, तो जो आपकी बेतवा नदी है उसके द्वारा उसकी उत्तरी सीमा का निर्धारण किया जाता है। पश्चिमी सीमा का जो निर्धारण है चंबल नदी के द्वारा किया जाता है। मध्य प्रदेश की दक्षिणी सीमा बनाने वाली नदी ताप्ती नदी है। ताप्ती नदी का उद्गम मध्य प्रदेश के बैतूल जिले की मुलताई तहसील के सतपुड़ा पर्वत श्रेणी से होता है। ताप्ती पूर्व से पश्चिम की ओर 724 किलोमीटर नर्मदा नदी के समानांतर बहते हुए प्रदेश की दक्षिणी सीमा का निर्धारण करती है। अतः खंभात की खाड़ी में सूरत गुजरात के निकट आपकी मिल जाती है। अगला क्वेश्चन, रजत प्रपात भारत के किस स्थान में है? चार ऑप्शन है, सागर, पंचमढ़ी, जबलपुर या रीवा। कई बार जो है ये क्वेश्चन आ चुका है और बहुत ही IMPORTANT QUESTION है। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है मध्य प्रदेश के पंचमढ़ी में जो है आपका रज, रजत प्रपात स्थित है। पंचमढ़ी जो है आपका होशंगाबाद जिले के अंतर्गत आता है और मध्य प्रदेश का एकमात्र हिल स्टेशन आपका पंचमढ़ी है। साथ ही पंचमढ़ी को जो है आपके सतपुड़ा की रानी कहा जाता है और यहीं पर जो है मध्य प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़ चोटी 1350 मीटर जो है आपकी यहीं पर स्थित है। चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। रजत प्रपात मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले के पर्यटन स्थल पंचमढ़ी में स्थित है। रजत प्रपात एक झरना है जो लगभग 350 फुट की ऊंचाई से गिरता है। इसका जल एकदम दुधिया चांदनी की तरह ही दिखाई पड़ता है। रजत प्रपात भारत के सर्वाधिक ऊंचाई से गिरने वाले प्रपात में जो है आपका तीसवा स्थान रखता है। जब इस झरने पर सूर्य का प्रकाश पड़ता है तो यह चांदी की तरह चमकता है, इसलिए इसे रजत प्रपात या सिल्वर फॉल भी आपका कहा जाता है। यह 107 मीटर की एक बूंद के साथ एक घोड़े की पूंछ के आकार का झरना है। तो कहाँ पर स्थित है? तो पंचमढ़ी में स्थित है। अगला क्वेश्चन, शिप्रा नदी मध्य प्रदेश के किस जिले से निकलती है? तो इसका उद्गम मध्य प्रदेश के इंदौर के काकड़ी बड़री से जो है आपका इसका उद्गम होता है। शिप्रा नदी का उद्गम मध्य प्रदेश के इंदौर जिले की काकड़ी बड़री से होता है। इसके किनारे उज्जैन स्थित है, जहां प्रति वर्ष 12 वर्ष में कुंभ का मेला लगता है। यहां पर रामघाट का बड़ा महत्व है। शिप्रा लगभग एक सौ पंचानवे किलोमीटर आपकी लंबी है, जो अपने उद्गम स्थल से उत्तर दिशा की ओर बहती हुई मंदसौर में चंबल नदी में जो है आपकी मिल जाती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा जलाशय जो है चंबल नदी पर बना है? चार ऑप्शन है, नागार्जुन सागर, राणा प्रताप सागर, विंध्य सागर या रिहंद। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है ऑप्शन बी, राणा प्रताप जो सागर है आपका जो आपका यह जो जलाशय है चंबल नदी पर बना हुआ है। मध्य प्रदेश की पहली नदी घाटी परियोजना चंबल घाटी परियोजना है, जो चंबल नदी पर मध्य प्रदेश तथा राजस्थान की संयुक्त परियोजना है, जिसके अंतर्गत तीन बांध, गांधी सागर बांध जो कि आपका मंदसौर में स्थित है, राणा प्रताप सागर जो कि आपका चित्तौड़गढ़ में स्थित है तथा जवाहर सागर जो कि आपका कोटा में स्थित है, यह इसी नदी पर निर्मित प्रमुख परियोजनाएं है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है जो कि बारहवें नंबर का है कि भेड़ाघाट पर कौन सा जलप्रपात स्थित है।
चार ऑप्शन है धुआंधार, दुग्धधारा, कपिलधारा या चचाई। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है ऑप्शन है धुआंधार जो जलप्रपात है आपका भेड़ाघाट में जो है स्थित है। और भेड़ाघाट कहाँ पर स्थित है? तो यह मध्य प्रदेश के जबलपुर में आपका स्थित है। भेड़ाघाट मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले में स्थित है। यह एक रमणीय पर्यटन स्थल है। भेड़ाघाट के पास नर्मदा का पानी 50 फुट ऊपर से गिरता है, जिसका जल सफेद धुएं के समान उड़ने लगता है। इसी कारण इसे धुआंधार कहते हैं। धुआंधार जलप्रपात मध्य प्रदेश का एक प्रसिद्ध जलप्रपात भी आपका है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर हमारा है, मध्य प्रदेश की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो मध्य प्रदेश की सबसे लंबी नदी की बात करें तो नर्मदा नदी है। कितने किलोमीटर बहती है? पूरी इसकी लंबाई की बात करें तेरह सौ बारह किलोमीटर यह जो है आपकी लंबी है और पूरे देश की जो है पांचवी सबसे बड़ी नदी है। मध्य प्रदेश की सबसे लंबी नदी नर्मदा है। यह अनूपपुर जिले में विंध्याचल पर्वत की मैकाल श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी अमरकंटक के नर्मदा कुंड से निकलती है। इसे मध्य प्रदेश की जीवन रेखा भी आपका कहा जाता है। इसकी कुल लंबाई तेरह सौ बारह किलोमीटर है, किंतु मध्य प्रदेश में एक हज़ार सतहत्तर किलोमीटर आपकी बहती है। चंबल नदी मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश के बीच जो है आपकी सीमा बनाती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कालियादेह पैलेस किस नदी के तट पर स्थित है? चार ऑप्शन है शिप्रा, नर्मदा, केन या चंबल। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है शिप्रा नदी के तट पर कालियादेह पैलेस आपका स्थित है। और आपसे पूछा जाए कि कहाँ पर स्थित है तो उज्जैन में जो है आपका कालियादेह जो पैलेस है आपका स्थित है। कालियादेह पैलेस उज्जैन शहर के सबसे प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थलों में से एक है। इस पैलेस को वर्ष चौदह सौ अट्ठावन में मांडू के सुल्तान द्वारा बनाया गया था। यह पैलेस जो है शिप्रा नदी के बीच एक द्वीप पर जो है आपका स्थित है। अगला क्वेश्चन, नर्मदा सॉरी नदी शिप्रा में विलीन होती है, यानी कि शिप्रा नदी कहाँ पर जाकर मिलती है या किस नदी में शिप्रा नदी मिलती है? तो चंबल नदी की प्रमुख सहायक नदी आपके शिप्रा नदी है, जो कि मंदसौर में जो है आपकी चंबल नदी से मिल जाती है। शिप्रा नदी मध्य प्रदेश में बहने वाली एक प्रसिद्ध और ऐतिहासिक नदी है। इसको शिप्रा नदी के नाम से भी जाना जाता है। यह नदी इंदौर की काकड़ी बर्री पहाड़ी से निकलकर उज्जैन, रतलाम, मंदसौर में बहती हुई चंबल में मिल जाती है। इस नदी की कुल लंबाई एक सौ पंचानवे वर्ग एक सौ पंचानवे किलोमीटर है और खान व गंभीर जो है इसके आपके प्रमुख सहायक नदियाँ है। तो खान और जो गंभीर नदी है यहाँ से भी आपका क्वेश्चन आया हुआ है। और अगर आपसे पूछा जाए कि जो इंदौर है किस नदी के किनारे स्थित है, तो यह जो है आपका खान नदी के किनारे स्थित है। तो यहाँ से भी जो है आपकी जो पटवारी की एग्जाम हुई थी मध्य प्रदेश की, उसमें जो है यह पूछा गया था। चलिए देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ पर है कि इनमें से कौन सी मध्य प्रदेश में दूसरी सबसे लंबी नदी है। चार ऑप्शन है यहाँ पर आपके स्वर्ण स्वर्ण यानी कि सोन नदी, चंबल नदी, नर्मदा नदी या सोन नदी। स्वर्ण नदी, चंबल नदी, नर्मदा नदी या सोन नदी। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है मध्य प्रदेश में दूसरी सबसे लंबी नदी आपकी चंबल नदी है। और इसकी कुल लंबाई की बात करें तो इसकी कुल लंबाई आपकी नौ सौ पैंसठ।
वर्ग किलोमीटर है। मध्य प्रदेश की दूसरी सबसे लंबी और सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी चंबल है, जिसका उद्गम स्थल इंदौर जिले की महू तहसील की जानापाव पहाड़ी से होता है। यह नदी आपकी नौ सौ पैंसठ किलोमीटर लंबी है, जिसका अवसान उत्तर प्रदेश के इटावा जिले में यमुना यमुना नदी में आपका होता है। चंबल नदी उत्तर से पूर्व, उत्तर से उत्तर दिशा से पूर्व दिशा की ओर आपकी बहती हुई मध्य प्रदेश तथा राजस्थान की सीमा बनाती है। इसी पर गांधी सागर बांध, राणा प्रताप सागर बांध तथा सागर जवाहर सागर नामक तीन बांध जो है आपके स्थित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, इनमें से कौन सा झरना आपका जो है नर्मदा नदी पर है? चार ऑप्शन है, कोटी, चचाई, सहस्त्रधारा या स्नेह रन है। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है बनता है सहस्त्रधारा, जो जलप्रपात है नर्मदा नदी पर स्थित है और किस जगह पर स्थित है तो यह जो है आपका महेश्वर में स्थित है। मध्य प्रदेश की जीवन रेखा कही जाने वाली नर्मदा नदी पर सहस्त्रधारा जो जलप्रपात है आपका स्थित है। संगमरमर की खूबसूरत सकरी घाटी से नर्मदा नदी नरसिंहपुर होशंगाबाद की धरती को अभी स्पर्श करते हुए खंडवा से गुजरते हुए महेश्वर के पास आठ किलोमीटर का सहस्त्रधारा जलप्रपात बनाती है, जबकि चचाई जलप्रपात मध्य प्रदेश के रीवा से रीवा के मध्य प्रदेश के रीवा से उत्तर की ओर 45 किलोमीटर सिरमौर तहसील में बिहड़ नदी द्वारा निर्मित एक खूबसूरत एवं आकर्षक जलप्रपात है। यह भारत का तेईसवां सबसे बड़ा जलप्रपात है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, धुआंधार जलप्रपात जो कि जबलपुर में है आपका, यह किस नदी पर स्थित है? तो यह जो है आपका नर्मदा नदी पर स्थित है। तो जो धुआंधार जलप्रपात कहाँ पर स्थित है? जबलपुर में। और किस नदी पर आपका स्थित है? तो यह जो है आपका नर्मदा नदी पर स्थित है। चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। तो धुआंधार जलप्रपात मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले का एक प्रसिद्ध जलप्रपात है। यह प्रपात भेड़ाघाट क्षेत्र का प्रमुख दर्शनीय स्थल है। यह यहाँ नर्मदा नदी की धारा 50 फुट ऊपर से गिरती है, जिसका जल सफेद जिसका जल सफेद धुएं के समान उड़ने लगता है। इसी कारण इसे धुआंधार जलप्रपात कहते हैं। जबकि चुलिया जलप्रपात चंबल नदी पर जो है आपका देखा जा सकता है। तो इसका आपका जो राइट आंसर यहाँ पर बनेगा कि धुआंधार जलप्रपात कहाँ पर स्थित है, तो मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले में आपका स्थित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि सोन नदी किसमें है? चंबल बेसिन में है, नर्मदा बेसिन में है, गंगा बेसिन में है या यमुना बेसिन में है? तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है सोन नदी जो है आपकी गंगा बेसिन के अंतर्गत आती है। तो मध्य प्रदेश की वह नदी सोन नदी है जो कि आपकी गंगा नदी में भी बहती है, साथ ही गंगा बेसिन के अंतर्गत भी जो है आपकी आती है। गंगा भारत के अत्यंत महत्वपूर्ण नदी है। इसके विशाल बेसिन में देश के एक चौथाई जल संसाधन मौजूद है। सोन नदी गंगा बेसिन में है। यह मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश तथा बिहार में बहती हुई पटना के समीप दीनापुर में गंगा में आपके मिल जाती है। इसकी कुल लंबाई 780 किलोमीटर है। सोन नदी पर बाणसागर परियोजना भी जो है आपकी निर्मित है और बाणसागर जो परियोजना है तीन राज्यों की संयुक्त परियोजना है, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और और आपकी यहाँ पर बिहार, इन तीन राज्यों की जो है आपकी संयुक्त परियोजना है। और शहडोल जिले का जो देवलोंद नामक स्थान है वहाँ पर आपकी बाणसागर परियोजना स्थित है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्नलिखित महत्वपूर्ण नदियों में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में अपना पानी नहीं बहाती है? चार ऑप्शन है, ब्रह्मपुत्र, गंगा, गोदावरी या नर्मदा। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है नर्मदा नदी जो है बंगाल की खाड़ी में अपना पानी नहीं बहाती। बाकी उपरोक्त तीनों नदियाँ ब्रह्मपुत्र, गंगा और गो, गोदावरी जो नदियाँ है आपकी यह जो है बंगाल की खाड़ी में गिरती है। तो नर्मदा नदी मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी नदी तथा मध्य प्रदेश की जीवन रेखा कहलाती है। इसका उद्गम अमरकंटक मैकाल पर्वत श्रेणी से हुआ है जो अनूपपुर जिले में है। यह तीन राज्यों मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात में बहते हुए अरब सागर में खंबात की खाड़ी में समाहित हो जाती है, जबकि ब्रह्मपुत्र, गंगा तथा गोदावरी जो है बंगाल की खाड़ी में ही आपकी गिरती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर, वह पवित्र नदी जो सिंहस्थ कुंभ मेलों का स्थल है। चार ऑप्शन है, नर्मदा, सिंधु, शिप्रा या गंगा। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है शिप्रा नदी के किनारे स्थित जो उज्जैन है, यहाँ पर हर बारह वर्ष में जो है आपका सिंहस्थ कुंभ का मेला लगता है। इंदौर की काकड़ी बर्री से उद्गमित होने वाली शिप्रा नदी प्रदेश की ऐतिहासिक महत्व की नदी है, जिसके किनारे उज्जैन का प्रसिद्ध महाकाल मंदिर स्थित है तथा प्रति बारह वर्ष बाद शिप्रा के तट पर सिंहस्थ कुंभ मेले का जो है आपका आयोजन होता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर, नर्मदा और ताप्ती जो है आपके एक गहरे चैनल के माध्यम से समुद्र में मिलती है, उसे कहते हैं। तो उसे जो है आपका यहाँ पर ज्वारनद मुख जो है कहा जाता है। यह सिर्फ ज्वार यहाँ पर लिखाया गया है, इसका पूरा यहाँ पर आता है ज्वारनद मुख। तो नर्मदा और ताप्ती एक गहरे चैनल के माध्यम से समुद्र में मिलती है, उसे जो है आपका ज्वारनद मुख यहाँ पर कहा जाता है। तो नर्मदा और ताप्ती तीनों राज्यों मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात में बहते हुए अरब सागर में खंबात की खाड़ी में समाहित होती है। नर्मदा और ताप्ती एक गहरे चैनल के माध्यम से समुद्र में मिलती है और उसे जो है आपका ज्वार कहते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि चंबल, सिंध, बेतवा, केन नदी, चंबल, सिंध, बेतवा, केन नदियाँ उत्तर की ओर बहती है और यह जो है आपकी किस नदी में मिलती है? तो यह जो है यमुना नदी में आपकी मिल जाती है, यानी कि यमुना की यह प्रमुख सहायक नदियाँ है। मध्य प्रदेश की चंबल, सिंध, बेतवा, केन नदियाँ उत्तर की ओर बहती हुई यमुना नदी में मिल जाती है, जबकि सोन नदी पटना के पास दीनापुर में आपकी गंगा नदी में मिलती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, मैकाल में उत्पन्न होने वाली नदियों का नाम है। चार ऑप्शन है, नर्मदा और ताप्ती, सोन और कश्यप, नर्मदा और सोन, कावेरी और सिंधु। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वह बनता है आपका ऑप्शन सी, यानी कि नर्मदा और आपकी जो सोन नदी है यह जो है मैकाल पर्वत श्रेणी से आपके उत्पन्न होती है। ऑप्शन सी यहाँ पर हमारा राइट आंसर बनता है। मध्य प्रदेश की जीवन रेखा कही जाने वाली नर्मदा नदी का उद्गम अमरकंटक मैकाल पर्वत श्रेणी से हुआ है, जो अनूपपुर जिले में है। यह पूर्व से पश्चिम की तरफ बहती है, जबकि मध्य प्रदेश की स्वर्ण नदी कही जाने वाली सोन नदी का उद्गम स्थल भी मैकाल अमरकंटक से ही है। तो ताप्ती नदी बैतूल जिले की मुलताई तहसील की पर्वत श्रेणी से जो है आपकी निकलती है। तो ऑप्शन सी जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है कि मैकाल जो पर्वत श्रेणी है वहाँ से मध्य प्रदेश की किन दो नदियों का उद्गम होता है? तो नर्मदा और सोन नदी का जो उद्गम है आपका यहीं से होता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि नदी शिप्रा किस नदी में आपकी विलीन हो जाती है? चार ऑप्शन है सोन, स्वर्ण, नर्मदा या चंबल। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है जो शिप्रा नदी आपकी चंबल नदी में विहीन हो जाती है, जो है आपकी विलीन हो जाती है। मंदसौर जिले में जाकर जो है ये आपकी चंबल नदी से मिल जाती है। इसका उद्गम काकड़ी बर्री से होता है। इसकी कुल लंबाई की बात करें तो एक सौ पंचानवे किलोमीटर है। देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। मालवा में प्रवाहित होने वाली विभिन्न नदियों का यहाँ के सामाजिक, धार्मिक व आर्थिक जीवन में विशेष महत्व रहा है। चंबल, माही, शिप्रा, बेतवा और पार्वती मालवा में प्रवाहित होने वाली मुख्य नदियां हैं। इनकी सहायक नदियों से पूरे क्षेत्र में सिंचाई की सुविधा आपकी जो है मिल जाती है। तो साथियों, इसी के साथ जो मध्य प्रदेश में नदियों जो टॉपिक का हमारा पार्ट थ्री चल रहा था वह यहाँ पर कंप्लीट होता है। इसके अलावा पार्ट फोर और पार्ट फाइव भी जो है आपका इसी टॉपिक से संबंधित लाया जाएगा। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा, साथ ही बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करके रखिएगा। इस वीडियो को लाइक भी करिएगा और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर भी करिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you very much.